इंदौर के खजराना गणेश मंदिर में शनिवार दो पहर मुस्लिम समाज के आठ लोगों ने हिंदू धर्म अपनाया। अब ये धर्म परिवर्तित करने वाले लोग परवीन बी से, पलवी, इर्फान से इश्वर, गफार से गोविंद, मौमद यूनुस से मोहनलाल, शेरू से ओंपरकाश, रुकईया बी से रुकमनी, तमन्ना से तन्नू, हैदर से हरी नारायन बन गए हैं। अच्छी अनुभूती प्राप्त हुई है मुझे, और मन से मुथ मैं बहुत प्रजलित और प्रसन्न हुआ हूँ आज, और आज मुझे इसा प्रतीत होता है कि मैंने नया जन्म जी आ, प्रताओं में क्योंकि मैं था, जो कि उच इस प्रकार के धर्म और इसी जो योजना जिस पत्तेसी सच चलती है, मैं तो फुटा सा उनकी जो सोच और विचार धरा में मुझे थोड़ा सा अनंद कभी मिल निभाया कि उनकी अनुसार उसको कर पाऊं में तो तो समय समय पर वैसी चीजे होती रही है क्योंकि मेरी ऐसी पद्दी रही है और व्यवस्ताओं में रहा हूं तेकिन आज नया जन्म जो मुझे मिला है और वैसी इस्तिती कहीं न कहीं बनी रहेगी तो आज कई लोगों ने असनात्म धर्म जाइन करा है आए है क्या कहना चाहेंगे एक्शुल में जो मुस्लिम समाज का एक बहुत बड़ा बर्ग है जिसमें लुहार है, तेली है, पिंजारा है, जूलाहा है, तसाई है, नायते पटेल हैं और ये सब मुस्लिम जो हिंदू है जिनके पूरवज हिंदू थे और ये मुस्लिम कटर पंथियों से तरस्थ होकर अब अपने आपस सनातन धर्मी की ओर आना चाहते हैं आज सीरिया की स्थित देखो कि वहाँ एक भी मस्जिद सुरक्षित नहीं है यूक्रेन में गिर्जा घर सुरक्षित नहीं है ऐसे में भारती जो पसमन्दा मुसल्मान है वो अपने आप में ठगा गवा महसूस कर रहा है उस जमाने में पराचीन समय में जब इनका धर्मांतर प्रण हुआ था तब इनको मार मार के मुसलिम बनाया गया था आज उनके साथ इत्ता अत्याचार हो रहा है उनके मस्जिदों में आकमन हो रहा है जहां वो पाकिस्तान गए उनको मुहाजित ठहराया जा रहा है ऐसे में पूरा समाज तरस्थ हो करके सनातन धर्म की और अग करके सनातन धर्में समलित हुए है फिलाल प्रारंभिक तोर पर साथ लोगों ने आज मुसलिम धर्म को छोड़कर हिंदु धर्म अपनाया है हिंदु संग्टनु का दावा है कि आने वाले दिनों में कई और लोग मुसलिम धर्म को छोड़कर सनातन और हिंदु धर्म में आ प्राइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद